सच्ची मोहब्बत वही है जो आपको आपके लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ने में सहायता करती है। नमस्कार, जय हिंद। कक्षा आठ का छब्बीसवां अध्याय चल रहा है, हमारे गौरव, और आज उसका पार्ट दूसरा या आखिरी कह सकते हैं। आज इस पार्ट के अंदर छब्बीसवां अध्याय कंप्लीट कर लेंगे। फैक्ट टू फैक्ट जो भी महत्वपूर्ण बनते हैं वो शामिल किए हैं। वीडियो को आपको लाइक कर देना, सभी ग्रुप में सभी मित्रों को शेयर कर देना है। देखिए, आज के इस पार्ट में सबसे पहले बात करेंगे महाकवि माघ की, जो अध्याय में फैक्ट है वो देखते हैं। महाकवि माघ के जन्म की बात करें हम तो जन्म श्रीमाल नगर यानी कि भीन भीनमाल राजस्थान में हुआ था इनका जन्म। संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे ये। पत्नी का नाम मालन देवी था, जो अच्छे कुल में थी और विद्वान थी वो भी। माघ ने एकमात्र ग्रंथ लिखा और बहुत ही शानदार लिखा, शिशुपाल वधम नामक काव्य की रचना की इन्होंने। माघ के पिता का नाम था दत्तक। अगर पूछा जाएगा मुख्य रूप से तो रचना के बारे में पूछा जाता है कि रचना है जो किनकी है, शिशुपाल वधम किनकी है, महाकवि माघ की, इस अध्याय के अकॉर्डिंग। इसके बाद में हम बात करेंगे सूत्रधार मंडन की। सूत्रधार मंडन भारतीय स्थापत्य शास्त्र परंपरा को अक्षुण्ण बनाए रखने का जो बड़ा योगदान है, या यूँ कहें कि भारतीय वास्तुशास्त्र में मंडन का जो योगदान है वो सर्वाधिक माना जाता है। आगे देखते हैं, कुंभलगढ़ जैसा जो अभेद्य दुर्ग है वो मंडन के ही मार्गदर्शन में, गाइडेंस में और योजना के अनुसार बना है कुंभलगढ़। मंडन मेवाड़ के जो महाराणा कुंभा है उनका प्रिय वास्तुशिल्पी रहा है। कुंभा का प्रिय वास्तुशिल्पी था कौन? मंडन। और मंडन की बात करें रहने वाले की, तो मंडन जो है गुजरात के सोमपुरा शिल्पज्ञ कुल से संबंधित था। अब मंडन के ग्रंथों को देख लीजिए आप, जहाँ से सवाल बन सकता है कि ये ग्रंथ है जो किसके हैं, तो या निम्न में से मंडन का ग्रंथ नहीं है, तीन ग्रंथ ये दे दे, एक दूसरा दे दे। तो मंडन के ग्रंथों में देखते हैं हम देवता मूर्ति प्रकरण, ये मंडन के ग्रंथ देवता मूर्ति प्रकरण, प्रासाद मंडनम, वास्तु राजवल्लभम, वास्तु मंडनम, वास्तुसार और वास्तु मंजरी। वास्तुशास्त्र से जुड़ा हुआ था तो ज़्यादातर के वास्तु लगा हुआ है या मंडनम लगा हुआ है। इसके बाद में बात करते हैं महर्षि पाराशर की, जो कृषि को उच्च स्थान पर रखते थे, कृषि को प्रमुखता देते थे महर्षि पाराशर। जन्म स्थल की बात करें तो वर्तमान पुष्कर अजमेर था इनका जन्म स्थान। ऋषि पाराशर नामक ग्रंथ की रचना की, इन्होंने एक ग्रंथ की रचना की, उसका नाम था ऋषि पाराशर।
और इस ग्रंथ में गोधन पूजा का प्राचीन संदर्भ दीपावली के बाद पड़वा को करने का वर्णन इसमें मिलता है ऋषि पाराशर ग्रंथ में। शास्त्रों के अंदर पाराशर ऋषि को कृषि शास्त्र के प्रवर्तक के रूप में जाना जाता है। यहाँ मिस टाइप हो गया। कृषि शास्त्र के प्रवर्तक के रूप में शास्त्रों में किसे जाना जाता है? पाराशर ऋषि को। कृषि को उच्च स्थान पर रखा इन्होंने सदा। ऋषि पाराशर जो ग्रंथ है इनका, में पाराशर ऋषि ने वर्षा संबंधी भविष्यवाणी की है, जिनका आज भी कृषि का जो प्रयोग करते हैं। इनके इस ग्रंथ में कुछ और चीज़ें भी, जैसे कि कौन सी फसल कब बोई जानी चाहिए, उसके लिए पशुओं के लिए क्या-क्या साधन होने चाहिए, किस प्रकार रखना चाहिए, सारी की सारी चीज़ें हैं जो कृषि से जुड़ी हुई चीज़ों का वर्णन इसके अंदर देखने को मिलता है। इनके बाद में हम बात करते हैं चक्रपाणि मिश्र साहब की। चक्रपाणि मिश्र साहब के तो महाराणा प्रताप के दरबारी पंडित थे ये चक्रपाणि मिश्र। इन्होंने चार ग्रंथों की रचना की। ये ग्रंथों को जरूर याद रखना, यहाँ से सवाल पूछा जा सकता है। तो महाराणा प्रताप के दरबारी पंडित थे चक्रपाणि मिश्र। चार ग्रंथ कौन से? विश्ववल्लभ, पहला विश्ववल्लभ, दूसरा मुहूर्तमाला, मुहूर्तमाला, व्यवहार दर्श, पहला विश्ववल्लभ, दूसरा मुहूर्तमाला, तीसरा व्यवहार दर्श और चौथा है राजा अभिषेक पद्धति, माफ कीजिएगा राज्य अभिषेक पद्धति। ये चार इनके ग्रंथ हैं। इनके ग्रंथों में हरवा का भी उल्लेख मिलता है। हरवा से गांव के लोग परिचित होंगे। हरवा यानी जो विभिन्न संकेतों के आधार पर पानी की उपलब्धता की दिशा और गहराई बताता है। हम पूछने जाते हैं ना खेत में कि कहाँ पर ट्यूबवेल वगैरह को वगैरह खोदना चाहिए, तो किसी को जानकार रहता है तो वो बताता है संकेतों के माध्यम से, दिशा के माध्यम से कि यहाँ पर पानी है जो मिलेगा, तो वो कहलाता है हरवा। चक्रपाणि जो थे उग्र मिश्र के पुत्र थे, ठीक है। इनके बाद में हम बात करते हैं शारंगधर महोदय की। इसी के साथ में अपना अध्याय है जो पूर्ण हो जाएगा। शारंगधर महोदय जो हैं हमीर के गुरु, हमीर के गुरु राघव देव के पुत्र थे, वह दामोदर के पुत्र थे। इन्होंने हमीर रासो तथा शारंगधर संहिता ग्रंथों की रचना की। ये ग्रंथों का नाम ध्यान रखना। शारंगधर ने किन की रचना की? हमीर रासो और शारंगधर संहिता की। तो इसी के साथ ये अपना अध्याय जो कंप्लीट हुआ छब्बीसवां। लाइक कर दें, नहीं किया तो शेयर कर दें और कमेंट करके अप्रिशिएट भी किया करें। जय हिंद।